नमस्कार नियूज 18 मध्यप्रदेश 30 गड़ आप देख रहे हैं और आपके साथ मैं हूँ अन्शिका पाठक बुलिटिन की शिर्वात करेंगे भोपाल सा रही बड़ी खबर के साथ EVM पर दो धड़ों में कॉंग्रिस बढ़ चुकी है गोविन सिंग ने EVM पर सवाल खड़े कर दिये हैं तो दूसरी तरफ EVM रहने तक प्रजातंत्र का गला घोटा जाता रहेगा ये भी कहा है स्क्रीनिंग कमिठी की चेयर परसन रजनी पाठिल का बयान आया है कॉंग्रिस ने कभी नहीं कहा EVM से नहीं जीतेंगे चुनाओ हम अपने बलबूते पर चुनाओ लड़ेंगे रजनी पाठिल का ये बड़ा बयान तो EVM को लेकर अब दो तरीके के बयान सामने आ रही है कॉंग्रिस पाठी की तरफ से एक तरफ जहां कहा जा रहा है कि जब तक EVM रहेगा तब तक नहीं जीत पाएगी कॉंग्रिस तो दूसरी तरफ कहा गया है रजनी पाठिल की तरफ से कि हम अपने बलबूते पर चुनाओ लड़ेंगे तो राज जान भूज के जताए हैं ताकि लोग एक सो चालीस करो पेस की जनता प्रहमर आए कि भाई अब दो छोटे छोटे चोटे राज जता दिये और बाकि वहां बोला नहीं तो इमान दानी जीत का है जहां पूरी इवियम का प्रवाण दो चुकी अगर इवियम में गोटा नहीं कराना चाहिए तो क्या करना है बोड़ीजियों को कौनसा भैता चीफ जस्टर इंडिया ने कहा था कि इसकी लिख्टी हम प्लान मंत्री डिटर अपोजिशन और चीफ जस्टर इंडिया करेगा का प्रवाण दो चाहिए तो आपने सुन लिया और साथी रजनी पाटिल का क्या कहना या आपने सुन लिया लेकिन कॉंग्रेस नेताओं की इवियम पर आरोपों को लेकर बीजेपी मीडिया के अध्यक्ष आशी शगरवाल ने कहा है कि कॉंग्रेस पहले इवियम को लेकर एक मत्त हो जाए कोई कहता है कोई भी दिक्कत नहीं और कई लोग सवाल खड़े करते हैं कॉंग्रेसी अपने निजे स्वार्थ के लिए पूरी प्रक्रिया को बदनाम करने में लगी है हार का ठीकरा बड़े नेताओं पर ना फूटे इसलिए कॉंग्रेस के नेता ऐसे बयान देते हैं सुनिये उनका क्या कहना है कॉंग्रेस अपने वरिष नित्रत पर हार का ठीकरा ना फूटे इसके लिए स्क्रिप्ट लिखता है जिसमें EVM को टूल के तरह इस्तेमाल करता है ताकि राहूल गांधी पर हार का ठीकरा ना फूटे ये देश मजबूत लोगतंतर है यहां की जो प्रक्रिया है चुनाव वो पूरे विश्म में सरही जाती है कॉंग्रेस ही अपने निजी स्वार्थ के लिए इसको भी बदनाम करने के लिए लगे हैं प्रशांत कटारे सहयोगी साथ जुड़ गए हैं प्रशांत सवाल ये है प्रशांत कि जीते तो हम हारे तो EVM ये राग कॉंग्रेस का लंबे स समय से देखा गया है जब चुनाव हिमाचल के हुए जब चुनाव दक्षन के हुए जब कॉंग्रेस जीती तो हमारी महनत से जनतारे हमें चुना है ये तमाम चीज़े कॉंग्रेस कहती हुई नजर आए लेकिन जब हार गई चुनाव तो EVM पर ठीक रहा और उसमें भी कॉ गडबढ़ है या EVM के जरिये गडबढ़ की जाती है वो पूरी लीडर्शिप अगर हम मद्याप्रदेश का जिकर करें तो जो टॉप लीडर्शिप है वो लगातार EVM पर सवाल उठाती रहे लेकिन रजनी पाटिल स्क्रीनिंग कमिटी की चेर परसन है उन्हें ये बताना है कि भई आप एक बात ही नहीं समझ पा रहे हैं या एक लाइन नहीं ले पा रहे हैं पार्टी के अंदर कि भई वाकई EVM को हमें पूरा दोश मढ़ना है या फिर हमें चुनाव किस रूप में जाना है ये वाकई में सवाल है जिसका जिक्र भी आप करनाठक में आपको पर परिशानी समझ में नहीं आई करनाठक आप जीत गए तो करनाठक में EVM ठीक थी हिमाचल में EVM ठीक थी और ये बताता है कि कैसे पार्टी के अंदर कॉंग्रेज के अंदर अलग अलग धड़े चल रहे हैं एक जो धड़ा है वो अलग लाइन पकड़ता है दूसरा धड़ा अलग लाइन पकड़ता है EVM पर ही अभी तक तस्वीर साफ नहीं है और यहां पर जो बैठक हो रही थी कॉंग्रेस दफ्तर में चुनाल तैयारियों को लेकर हो रही थी आप समझे कि जब किसी मसले पर आप एक लाइन नहीं तो फिर बैठक में आप कैसे एक मत हो पाएंग बिल्कुल बिल्कुल यही बात सहिए कि भई आप लाइनों पर एक नहीं हो पार हैं वहाँ इंडी गटबंदन का दिकर है एक एक करिंडी गटबंदन से लगातार एक एक दल चोड़ के चले जाए चले गए या किनारा कर लिया इंडिया गटबंदन से कॉंग्रेस के साथ चाहे आम आदमी पार्टी की बात हो या फिर हम कहें ममता बेनलजी की बात हो नितीश कुमार अब अलग हो गए तो यह हो सकता है कि लगातार यह जो जटके कॉंग्रेस जेल रहे हैं जटकों को कॉंग्रेस के नेता नहीं जेल पा रहे हैं कॉंग्रेस नहीं जेल पा रहे है इसके बाद इस तरह के बयान सामने आ रहे हैं लेकिन इतना जरूर तेह करना होगा कम से कम EVM पर तो एक लाइन रखे कॉंग्रेश अगर EVM पर आप एक लाइन नहीं है तो एक लाइन एक विचार धारा बहुत जरूरी है प्रिशान बहुत शुक्री आजानकारी साजा करने के लिए शुलिया आगे बढ़ेंगे खबरों में और बात करेंगे भोपाल की ही जहां कॉंगर्स स्क्रीनिंग समीती की बैठक में बड़े नेताओं को चुनाव लड़ने की मांग उठी है क्या अब बड़े नेता कॉंगर्स के लोगसभा चुनाव लड़ेंगे अब कबर चिनवाड़ से आ रही है जहां कमलनात का बड़ा बयान आया है प्रमोध कृष्णम पर बड़ा बयान दिया है कमलनात ने कहा कि कोई किसी पार्टी से बंधा नहीं जिसको जहां जाना है ज प्रमोध कृष्णम को लेकर बड़लते हुए नजर आ रही है और कहा कमलनात ने कि कोई किसी पार्टी से बंधा नहीं है जिसको जहां जाना है वो जा सकता है कि यह पार्टी तय करेंगी अभी कोई बात यह नहीं है सबसे चर्चाएं हो रही है जो जीतता है उसे पार्टी उतारे जी जो आपके प्रमोध प्रश्णन जैसे कॉंग्रेस के नेता भाजपा में आने की अठकले हैं तो इन पर मतलब क्या कहेंगे जो राजनेता पार्ट चोड़कर दूसरी पार्टी के दामन सामेंचे अदो सबस्वतनत्र हैं और बंदे वह तो किसी पार्टी से नहीं है कैलाश विजेवर्गिये जो की इंदौर से विधायक है उन्हें जबलपूर का क्लस्टर लीडर बनाया गया है उज्जैन में विश्वास सारंग इंदौर के लिए जगदिश देवडा जो की डिपिटी सीम भी है भोपाल में राजेंद्र शुकला जो की डिपिटी सीम है रिवा में प्रहलात पटे जिलोने नर्सिंग पूर से विधान सभा चनाव में जीता हासिल की थी गौलियर से भूपेंद्र सिंग और सागर से नरुता मिश्रा पूपाल से बड़ी कबर आ रही है जहां पीएम मोदी करेंगे लोकसभा चनाव अभियान का आगाज लगभग्यारा फरवरी से बताय जा रहा है जब पीएम मोदी का MP दौरा होगा प्रस्तावित है फिल्हाल ये दौरा आदिवासी बाहुल जाबुआ से करेंगे आगाज आदिवासी वर्ग को साधने का प्रयास होगा बीजेपी ने इस बार मिशन 29 का MP में नारा दिया है तो मिशन 29 अगर बात करें बीते लोक सभा चुराओं की 2019 की तो 28 सीटों पर सीटे जीतने का दावा भारती जनता पार्टी कर रही है और इसके लिए भी इंतजार है इसका आगाज प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे बीजेपी के वयो वर्धनेता लाल कृष्णाडवानी को 94 साल की उम्र में देश के सबसे बड़े नागरिक सम्मान भारत रतने से सम्मानित किया जाएगा प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने सोशल मीडिया पर इसकी जानकारी भी दी है प्रधान मंत्री मोदी ने सोशल मीडिया पर आडवानी के साथ अपनी दो तस्वीरे शेर की और लिखा कि मुझे ये बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि लालकृष्ण आडवानी जी को भारत रतने से सम्मानित किया जाएगा पीम ने लिखा मैंने उनसे बात भी की और उन्हें ये सम्मान दिये जाने पर बधाय दी देश के विकास के लिए उनका योगदान कोई भूल नहीं सकता उन्होंने जमीनी स्तर से काम शुरू किया था और वो देश के उप प्रधान मंत्री पद तक पहुँचे पूर प्रधान मंत्री स्वर्गी अटल भिहारे वाजपई के बाद आडवानी बीजेपी के दूसरे नेता और पचासवे शक्स है जिने भारत रत्न दिया जाएगा खुशी है मुझे भी पूरे परिवार को कि दादा को इतना बड़ा सम्मान देश का सरजोचे सम्मान मिला है निश्चे थी आज मुझे एक व्यक्ति जिसकी याद सबसे ज़्यादा आ रही है वो मेरी मा है और मा का दादा के जीवन में बहुत बड़ा योगदान रहा है नीजी जीवन में भी और राजनीतिक जीवन में भी दादा बहुत खुश है मैंने जब दादा को बताया मुझे पता लगा और मैंने दादा को बताया तो वो बहुत ही खुश थे और उन्होंने यही चीज बोली कि जीवन में उन्होंने अपना पूरा जीवन तो प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी ने लिखा मुझे ये बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि लालकृष्ण आडवानी जी को भारत रत्ने से सम्मानित किया जाएगा तो देखिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वेट कर खुशी जाहिर की और बधाई भी दी है लाल कृष्णाडवानी को एक तस्वीर आपके सोशल मीडिया पर भी देखा होगा जब देखे आए ये वीडियो देखिए इस वीडियो में आप देख सकते हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी हात जोड कर उनके सामने नतमस्तक हो कर उन्हें बधाई भी दियो और ट्वीट के जरिया आमें इशारे भी देखे हमारे वरिष्ट नेता और देश के पूर्व प्रधान मंत्री आदर्णी श्रीलाल कृष्णा आडवानी जी को भारत रत प्रित्व से देश की सुरक्षा, एकता और अखंडता के लिए अभूत पूर्व कार किया अडवानी जी को भारतिय राजनीती में प्रमानिकता के मानक तै करने वाले राजनीता के रूप में जाना जाता है ये अमित्शाह ने ट्वीट कर खुशी जाहिर की और बधाई द गौलियर में केंद्रे मंत्री जोतिरा दिते सिंधिया एक बार फिर अलग अंदाज में दिखे सांसद खेल महचप के दौरान जोतिरा दिते सिंधिया सितोलिया खेलते नजार आए सिंधिया ने खुद ये वीडियो अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर किया है जिसमें उन्होंने लिखा है कि अरजुन की तरह लक्ष निर्धारित करने और उसे साधली की सीख भी खेल से ही मिलती है